अहिंसा कावरत अशोक रह रहकर बाहर के ऊदेख उठते थे ऐसा लगता था मानो वे किसी की बाट देख रहे हों उनके भीतर से रह रहकर गहरी निश्वा से भी निकल उठती थी वे चिंता के साथ मन ही मन सोच रहे थे कलिंग का युद्ध अभी तक युद्ध के मैदान से कोई समाचार नह मिला कलिंग नरेश मरगेंद बड़ा शूरवीर है पता नहीं युद्ध में क्या हुआ सहसा कोई अशोक समराट के सामने पहुंसकर बोल उठा जय हो समराट की कलिंग के युद्ध में हमारी विजय हुई अशोक ने सामने की ओर देखा सैनिक वेश में सेना पती जय गुप अशोक ने म्रगेंदर के गर्व को मिट्टी में मिला दिया वह रणभूमी छोड़ कर भाग गया अशोक ने उत्सुकता के साथ कहा सच सेनापती सच मुझ म्रगेंदर भाग गया मैं इस खबर को सुनने के लिए बड़ी देर से व्यापुल हो रहा था सेनापती जगुपत ने उत्तर दिया मैं सच कहरा हूं महाराज कलिंग के युद्ध में आपकी विजय हुई कलिंग नरेश्ट मुरगेंदर सच मुझ रणभूमी छोड़ कर भाग गया समराट बोले मैं अतीव प्रसन हूं सेनापती कलिंग की विजय ने मेरे मन में हर्ष का सागर उडेल दिया है सेनिकों को एक सप्ता की छुट्टी दे दीजे और इस महान विजय के उपलक्ष में उन्हें पुरुसकार दीजे सेनापती जगुप्त समराट अशोक के सामने विनत होकर लोट रहा था कि उसके द्रिष्टी एक बौध शादू पर पड़ी उसका मुखमंडल तीजु मैं था वो कंधे पर चीवर रखे वे था और उसके हाथ में पात्र था सादू अशोक के समक्ष पहुँचकर बिना किसी भाईके बोला कलिंग के युद्ध में विजय यहाँ असत्य है समराट कलिंग के युद्ध में आपकी विजय नहीं हुई आपकी पराजय हुई है समराट विश्मित होटे वे कभी जय गुप्त की ओर तो कभी साधू की ओर देखने लगे समराट विचारों में उलजगे किसका कथन सकती है सेनापती जय गुप्त का या बौध शाधू का सेनापती सेनापती ही था समराट उसकी बात का अविश्वास तो नहीं कर सकते थे पर फिर भी वे जिग्यासा पूर्वक सेनापती की ओर देखने लगे सेनापती समराट के मन के भाव को समझ कर बोला मैं सच कह रहा हूं समराट कलिंग के युद्ध में आपको महान विजय प्राप्त हुई है सेनापती के कतन के समापत होते ही बहुद्ध शादू भी बोल उठा और मैं भी सच कह रहा हूं समराट कलिंग के युद्ध में आपकी महान पराजय हुई है जैसी पराजय कलिंग के युद्ध में हुई है वैसी पराजय आज तक आपकी कभी नहीं हुई है समराट अशोग सोचते हुए बोले स्रेश्ट स्रमन मैं सेनापती के कथन को असत्य नहीं मान सकता बहुत दिशादू ने समराट की ओ देखते हुए कहा हाथ कंगन को आरसी क्या समराट आप मेरे साथ रण भूमी में चलें और अपनी आखों से देखें कि ये आपकी विजय हुई या पराजए समराट अशोग विचारों में टूपके वे मन ही मन सोच रहे थे कि जैगुप्ट ने कहा समराट तुमारे साथ रण भूमी में नहीं जाएंगे साधू तुम न जाने कौन हो तुम साधू के वेश में गुप्ट चर तो नहीं हो साधू ने बिना किसी भाय के कहा समराट अशोग मेरे साथ रण भूमी में नहीं जाएंगे मान लो मैं गुप्ट चर ही हूँ पर अकेला हूँ और बिना किसी अस्त्र शस्त्र के हूँ मैं अकेला मनुष्य शूर वीर अशोग का क्या भी गाड़ सकता हूँ समराट क्या सच्चय का पता लगाने के लिए आप मेरे साथ नहीं चलेंगे अशोग के मुख से निकल पड़ा चलूँगा साधू सत्य का पता लगाने के लिए अवश्य तुमारे साथ रण भूमी में चलूँगा पर समरण रहे यदि तुमारी बात सत्य नहीं हुई तो मैं रण भूमी में ही तुमारा मस्त तक काटकर फैक दूँगा साधू बोला मुझे आपकी शर्त स्यूकार है समराट और समराट अशोक हाथ में तलवार लेकर शिविर से बहार निकल पड़े वे साधू के साथ रण भूमी की ओर चल पड़े शुकल पक्स की चतुरदसी की रात थी समराट अशोक साधू के पीछे-पीछे रण भूमी की ओर चलने लगे गगन में चंद्रमा हस रहा था धर्ती पर शुब्र चंद्रिका खेल रही थी पेड़ पौंधे और मकान सभी सफेदी में रंगे हुए से दिखाई पड़ रहे थे चारों और सन्नाटा चाया हुआ था सम्राट अशोक जिस गाउं से होकर निकलते थे वह उजड़ा हुआ दिखाई पड़ता था घर घर चे रोने और विलाब करने की आवाजें आ रही थी सम्राट अशोक ने उन आवाजों को सुनकर साधू से पूछा साधू क्या तुम्हें कुछ पता है यह लोग क्यों रो रहे हैं साधू ने उतर दिया हाँ सम्राट मैं इनके रोने का कारण जानता हूँ इन रोने वालों में किसी का भाई, किसी का पिता, किसी का पती और किसी का पुत्र रण भूमी में मृत्तु की गोद में सो गया है युद्ध ने इनके घरों को उजार दिया है, इन्हें बिना किसी साहरे के बना दिया है समराट अशोप सुनकर मौन हो गए वे सोचते हुए आगे बढ़ने लगे उन्होंने मार्ग में देखा कहीं भेडिया किसी के शव को नोस नोस कर खा रहा है कहीं स्रिगाल किसी शव में दात लगा रहा है और कहीं जंगली कुत्ते किसी शव को खाने के लिए आपस में लड़ रहे हैं समराट अशोप आगे बढ़ते हुए रणभूमी में जा पहुँचे साधू उन्हें घूम घूम कर रणभूम का द्रिश्य दिखाने लगा रणभूमी में चारों ओर से आहातों की चितकार उठ रही थी कोई पानी के लिए तड़प रहा था तो कोई घाओ की पीड़ा से चखपटा रहा था किसी की गर्दन कटी हुई थी तो किसी के दोनों पैर किसी के दोनों हाथ कटे हुए थे तो किसी का शरीर दो टुकडों में कटा हुआ दिखाई पड़ रहा था भेडिये और स्रिगाल लाशो को खीशते हुए लिये जा रहे थे भयानक द्रिश्य था रणभूमिका अशोक उस द्रिश्य को देखकर काप उठे साधू ने समराठ की ओर देखते हुए कहा समराठ यही है आपकी विजय का द्रिश्य आप इसे क्या मानते हैं विजय या अपनी पराजय समराठ कुछ उत्तर नहीं दे सके साधू पुनह बोला समराठ अभी आपने कुछ नहीं देखा मेरे साथ और भी घूमिये गाउं गाउं में घूमिये घर घर में चल कर देखे कितनी इस्तरिया विद्वा हो गई हैं कितनी माताएं बिना पुत्रों के हो गई हैं और कितनी बहने बिना भायों के हो गई हैं समराट वे सभी आचल उठा उठा कर कह रही हैं अशोक का सर्वनाशो साधू अपने कथन को समाप्त भी ने कर पाया था कि समराट अशोक बोल उठे बस करो साधू, बस करो ससमुचिव मेरी पराजय हुई है ओ, मैंने अपनी विजय के लिए इतना नर्ष संहार किया साधू, मैं परतिग्या करता हूँ आज से फिर कभी युद्ध नहीं करूँगा लो तुम्हारे सामने ही तलवार को फैक रहा हूँ समराट अशोक में जिस तलवार से अनेक युद्धों में विजय प्राप्त की थी उसे उन्होंने अपमान पूरव धर्ती पर फैक दिया तलवार से जन जनाहट के आवाज निकल कर वायो मंडल में विलीन हो गई समराट अशोक ने सच मुच उस दिन से फिर कभी युद्ध नहीं किया कलिंग के युद्ध के पूर हुए युद्ध विजयता के नाम से परसिद्ध थे पर कलिंग के युद्ध के पश्चात वे परसिद्ध हुए अहिंसा वरत के वरती की रूप में उन्होंने अपने देश में ही नहीं दूसरे देशों में भी एहंसा का परचार करके स्वयम को अमर बना लिया